स्वामी दयानंद सरस्वती आर्य समाज के संस्थापक, समाज-सुधारक और देशभक्त थे। स्वामी दयानंद सरस्वती जी का जन्म 12 फरवरी 1824 को गुजरात के टंकारा में हुआ था। स्वामी जी का मूल नक्षत्र में जन्म होने के कारण उनका नाम मूलशंकर रखा गया था। स्वामी दयानंद जी ने वेदों के प्रकांड विद्वान विरजानंद जी से शिक्षा ग्रहण की थी, जिन्होंने बाल विवाह, सती प्रथा जैसी कुरीतियों को दूर करने में अपना खास योगदान भी दिया। उन्होंने वेदों को सर्वोच्च माना और वेदों का प्रमाण देते हुए समाज में फैली हुई कुरीतियों का भी विरोध किया। स्वामी दयानंद सरस्वती निर्भय होकर समाज में व्याप्त बुराइयों से लड़ते रहे और संन्यासी योद्धा कहलाए। दयानंद सरस्वती ने 1875 में मुंबई में आर्य समाज की स्थापना की थी। आर्य समाज के द्वारा ही उन्होंने बाल विवाह, सती प्रथा जैसी कुरीतियों को दूर करने और शिक्षा को बढ़ावा देने का भी काम किया। स्वामी जी ने सिर्फ हिंदू ही नहीं बल्कि ईसाई और इस्लाम धर्म में फैली हुई बुराइयों का भी खंडन किया। उन्होंने अपने महाग्रंथ सत्यार्थ प्रकाश में सभी मतों में व्याप्त बुराइयों का खंडन किया और विरोध किया। उन्होंने वेदों का प्रचार करने और उसकी महत्ता लोगों को समझाने के लिए देश भर में भ्रमण किया। दयानंद सरस्वती जी हिंदी भाषा के प्रचारक भी रहे। उनकी इच्छा थी कि कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक पूरे भारत देश की एक ही भाषा हो। उन्होंने 10 अप्रैल सन 1875 को मुंबई के गिरगांव में आर्य समाज की स्थापना की। आर्य समाज का आदर्श वाक्य कर्णवंतो विश्वमार्मयी, जिसका अर्थ है विश्व को आर्य बनाते चलो। आर्य समाज की स्थापना का मूल उद्देश्य शारीरिक, आत्मिक और सामाजिक उन्नति है। आर्य समाज ने कई स्वतंत्रता संग्रामी सेनानी पैदा किए। आज़ादी से पहले आर्य समाज के क्रांतिकारियों का अड्डा भी कहा जाता था। स्वामी दयानंद सरस्वती ने स्वराज का नारा दिया, जिसे बाद में लोकमान्य तिलक ने आगे बढ़ाया। स्वामी जी ने अपने उपदेशों के जरिए युवाओं में देश प्रेम और देश की स्वतंत्रता के लिए मर मिटने की भावना पैदा करते रहे। महर्षि दयानंद जी ने तत्कालीन समाज में व्याप्त सामाजिक कुरीतियों तथा अंधविश्वासों और रूढ़ियों को दूर करने के लिए निर्भय होकर उन पर आक्रमण किया, जिसके चलते वह संन्यासी योद्धा भी कहलाए। उन्होंने स्त्रियों की शिक्षा के लिए भी एक आंदोलन चलाया। स्वामी जी के देहांत सन अठारह को दीपावली के दिन हुआ था। स्वामी दयानंद अपने पीछे एक सिद्धांत छोड़ गए, यानी कि सारे संसार को श्रेष्ठ मानव बनाओ। उनके अंतिम शब्द थे।